JNU Jawaharlal Nehru university के 2022 की जो एडमिशन प्रोसेस होगी उसे आज की वीडियो में मैं ब्रेक डाउन करूंगा और आपको बताऊंगा कि इस साल से आपकी जेएनयू में एडमिशन्स कैसे होगी, क्या प्रोसेस होगी, कैसे एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगी एंड कैसे सारी चीज़ें कंडक्ट होने के बाद आपकी जेएनयू में as a official student admission होगी। तो उसके लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा, क्योंकि रिसेंटली जेएनयू ने अनाउंस करा है कि वो इस साल से cucet पे एडमिशन लेने वाली है। तो ये साल जेएनयू के हिसाब से बहुत बड़ा ईयर होने वाला है, जहां पे एक बहुत बड़ी चेंज होने वाली है जेएनयू के हिस्ट्री में। तो आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है, जिससे हमारी कम्युनिटी ग्रो होगी। नीचे ही आपको रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दिखेगी, दबा देना एंड उसके बगल में बेल बटन दबा के ऑल कर देना एंड वीडियो लाइक कर देना। स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो देखो, अब मैं आपको एक एक करके चीजें step by step break down करके बता रहा हूं, आपको ध्यान से सुनना है क्योंकि ये साल मैं फिर से बोल रहा हूं बहुत बड़ी ईयर है जेएनयू के हिस्ट्री में। ओके, देखो, अगर मैं जेएनयू की प्रीवियस ईयर के एडमिशन प्रोसेस से कंपेयर करूं इस साल की, मतलब 2021 से, तो वहां पे आपकी जो एग्जाम होती थी वो एनटीए ही कंडक्ट कराती थी। इस साल भी एनटीए ही कराएगी cucet, लेकिन पिछले साल आपकी जेएनयू ई होती थी, जेएनयू डबल ई, जहां पे उस एग्जाम का मेन मोटिव होता था आपकी फॉरेन लैंग्वेजेस से ज्यादातर क्वेश्चंस उठाना। आपने जिस सब्जेक्ट में अप्लाई करा है, जिस लैंग्वेज में अप्लाई करा है, उससे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस पूछना, तो वो उस एग्जामिनेशन का मेन टारगेट था। अब इस साल से जो cucet होगी ये कॉमन एप्टीट्यूड एग्जाम होगी, कॉमन यूनिवर्सिटीज के लिए जितने भी बड़े बड़े सेंट्रल यूनिवर्सिटी है सबके लिए एक एग्जाम होगी, तो सभी के एग्जाम पैटर्न सेम हो गए। पिछले साल तक जेएनयू के अलग होती थी, एएमयू की अलग होती थी, बीएचयू की अलग होती थी, इस साल सभी के ऑलमोस्ट सेम ही रहेंगे। ओके, तो जेएनयू ने तो ऑफिशियल डिक्लेयर कर दिया है, तो ये बहुत बड़ी चेंज है। अब यहां पे कौन सी ऐसी बात है जो आपको दिमाग में रखनी है? देखो, पिछले साल आपकी जो मेन फोकस थी एग्जाम की वो थी लैंग्वेजेस के ऊपर। अब जो आपकी मेन फोकस होगी वो होगी आपकी कॉमन एप्टीट्यूड्स पर। वो कैसे, उसे आगे बताने से पहले मैं बता दूं जिन्हें नहीं पता है, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी भारत की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है अगर हम फॉरेन लैंग्वेजेस की बात करें तो। अगर जेएनयू की बीए लेवल की बात करें कि जेएनयू में ग्रेजुएशन में मेनली कौन सी कोर्सेज होती है, किसके लिए जेएनयू पॉपुलर है, तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट फॉरेन लैंग्वेजेस में आप ऑनर्स कर सकते हो जेएनयू में। ओके, अगर मैं आपको फॉरेन लैंग्वेजेस की सिर्फ करियर स्कोप बताऊं ना, तो आज के टाइम पे टू बी ऑनेस्ट ये एक ऐसी स्किल है कि अगर आपको फॉरेन लैंग्वेजेस से आपने ग्रेजुएशन कर ली अपनी तीन साल की, वो भी जेएनयू जैसे बड़े यूनिवर्सिटी से, तो आपको एक मल्टीनेशनल कंपनी फोड़ने से कोई नहीं रोक सकता अगर आपने ढंग से उसकी पढ़ाई करी है तीन साल तक तो, क्योंकि ये फॉरेन लैंग्वेज बहुत ज़्यादा डेवलप हो रही है आज के टाइम पे। वहीं जेएनयू कुछ कुछ ऐसे कोर्सेज है जो कराती है लैंग्वेजेस, जैसे कि आपकी जापानीज हो गई, चाइनीज़ हो गई, आपकी कोरियन हो गई, आपकी रशियन हो गई, स्पेनिश हो गई, फ्रेंच हो गई, जर्मन हो गई, अरेबिक हो गई, पश्तून हो गई, पर्शियन हो गई। तो ये कुछ ऐसे ऐसे लैंग्वेजेस हैं जिनमें आप ऑनर्स कर सकते हो, प्रॉपर तीन साल की डिग्री पूरी की पूरी ले सकते हो JNU से। ओके, तो अगर हम cucet की पिछले साल के सिलेबस को उठाए, 2021 तक cucet की सिलेबस कैसी आती थी, तो वहां पे जो आर्ट्स के कोर्सेज होते थे ना जितने, वहां पे सिर्फ और सिर्फ पार्ट ए ही रहती थी एंड साइंस के कोर्सेज में आती थी पार्ट ए एंड बी, जहां पे स्पेशलाइज्ड हो जाती थी। अगर आपको फिजिक्स ऑनर्स करना है तो वहां पे आपको प्रॉपर आपके सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आएंगे, प्रॉपर साइंस पे मतलब मैथमेटिक्स आएंगे, केमिस्ट्री से आएंगे, फिजिक्स आएंगे। बट जो आर्ट्स की कोर्सेज होती थी उनमें वैसा नहीं होता था, आपकी हंड्रेड परसेंट एप्टीट्यूड ही रहती थी पिछले साल तक। तो अगर हम अभी से अगर JNU के सिलेबस को उठाए कि JNU में फिर कैसे आ सकती है फॉरेन लैंग्वेज में, तो आपको ये लॉजिक समझना पड़ेगा कि फॉरेन लैंग्वेज जो कोर्स है JNU में वो आती है बैचलर ऑफ आर्ट्स के अंदर, बीए के अंदर, बीए ऑनर्स है, BA honours in foreign language है। ओके, तो आपकी अगर हम पिछले साल से इस एक सिलेबस को कंबाइन करें बीए को जो फॉरेन लैंग्वेज है, तो वहां पे हमें लिटरली पता चल जाता है कि ये आपकी according to last year hundred percent weightage aptitude he cover कर रही है। तो आपको अभी से सिर्फ और सिर्फ एप्टीट्यूड की तैयारी करनी है अभी से। इन केस आगे जाके चेंजेस होती है सिलेबस में, इन केस कुछ डिफरेंट ऐड होती है, कुछ पार्ट बी भी ऐड होती है, तो वो अलग फैक्टर है, उसके लिए आपको वक्त दिया जाएगा। बट अभी के लिए आपको मान के चलना है कि आपको पूरा का पूरा जोर एप्टीट्यूड में डालना है एंड मैक्सिमम चांसेस भी यही है कि आपकी एप्टीट्यूड से ही क्वेश्चंस आएंगी। बट एक और मेजर चेंजेस जो है, जो पिछले साल की JNU के एग्जाम्स अगर हम कंपेयर करें इस साल जो JNU की एग्जाम हो सकती है उससे, कि आपकी पिछले साल तक JNU में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती थी। JNU के एग्जाम में कोई भी लिटरली नेगेटिव मार्किंग नहीं थी जो JNU ई होती थी पिछले साल तक। मतलब आपको 100 क्वेश्चन आया है उसमें से आप 60 बनाओ, 60 गलत कर दो तो आपको एक नंबर भी नहीं कटेंगे, ये हाल था। लेकिन इस साल आपकी नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी एक नंबर की, तो आपको ये बात ध्यान में रखना है। ये एक नॉर्मल सी चीज़ है जो मैं पिछले साल से कंपेयर करके बता रहा हूँ, ज़्यादा होर हंगामा मत करना इस चीज़ को लेकर, नॉर्मल सी एक बात बता रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है JNU में कैसे काम करता है। ओके, JNU के पिछले साल की जो एग्जाम पैटर्न की अगर बात करें, अगर हम JNU के लास्ट ईयर के क्वेश्चंस को उठाएं ना प्रीवियस ईयर की, तो वो बहुत ज़्यादा टफ नहीं होती थी। बट cucet के आने की वजह से थोड़ा सा तो लेवल इंक्रीज करेगी। हाँ, सिलेबस पूरा का पूरा चेंज ही रहेगा। पिछले साल रीजनिंग वगैरह थी, इसमें भी रीजनिंग आएगी cucet में, बट फॉरेन लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चंस के चांसेस बहुत कम है आए, तो आपको सिर्फ अभी एप्टीट्यूड पे ध्यान देना है। और एक और बात कि आपको उन लोगों से बचना है अभी जो आपको JNU की एडमिशन की कोचिंग चलाए आपके लिए। बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो आपको JNU के एडमिशन कोचिंग बोलेंगे, कोचिंग ले लो, मैं आपको JNU की तैयारी कराऊंगा 2022 की। तो अगर आपकी इच्छा बहुत है, आपके पास पैसा बहुत है, तो अभी से ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको ज्वाइन करना ही है तो एज अ ब्रो मैं आपको बताऊंगा, कहीं पैसे इन्वेस्ट करना ही है तो अच्छे बुक्स में आप कर सकते हो, क्योंकि बुक्स बहुत महंगे आते हैं, तो आप उसमें पैसे लगा के खुद से सेल्फ स्टडी कर सकते हो फिलहाल के लिए। नहीं तो एक्स्ट्रा पैसा है तो आप ले लो सब्सक्रिप्शन, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे सिलेबस अभी तक ऑफिशियली आउट नहीं हुई है, तो कोई भी इंसान आपको अभी पढ़ाएगा ना तो ऑफिशियल सिलेबस के बिना ही पढ़ाएगा, तो आप वहां पैसे फंसाओगे। आप देख लेना, वो आपकी मर्जी, मेरा काम था अलर्ट करना, मैंने आपको कर दिया। अब जो दूसरी चीज़ है कि हो सकता है कि JNU कुछ वक्त बाद जाके अपनी फॉर्म रिलीज करे। देखो, हर यूनिवर्सिटी अपनी अपनी फॉर्म रिलीज करेगी, ठीक है ना। cucet का तो एक कॉमन फॉर्म रहेगा ही, बट स्टिल हर यूनिवर्सिटी अपनी अपनी फॉर्म रिलीज करेगी, तो JNU कुछ टाइम बाद अपनी फॉर्म रिलीज कर सकता है, जिसे आपको फिल करना है, उसके बाद आपको cucet fill करना है। अब होगा क्या कि जैसे ही आप अपनी एग्जाम दोगे cucet में आपकी कुछ स्कोर आएगी, कुछ रैंक आएगी, उस रैंक को आपको मिलाना होगा किससे, जो JNU अपनी कट ऑफ रिलीज करेगी। अब JNU ने जितनी कट ऑफ रिलीज करी उसके साथ अगर आपका cucet की rank score cut off match करती है तो आपको उस फलाना लैंग्वेज में एडमिशन मिल जाएगा। JNU सारे लैंग्वेज के अकॉर्डिंग अपनी अपनी निकालेगी स्कोर्स, तो उसके हिसाब से आपको मिलाना है। ओके, अब लास्ट ईयर कुछ और चेंजेस हुए हैं, ध्यान से सुनो। पिछले साल तक JNU में P1 and P2 category था। जैसे मैंने नेगेटिव मार्किंग का बोला ना, पिछले साल नहीं था बट इस साल होगा। वैसे आपके लिए गुड न्यूज़ भी है कि पिछले साल तक JNU में होती थी P1 and P2 category, जहां पे आपकी 20% सीट रिजर्व रहती थी वो बच्चों के लिए जिनकी क्लास ट्वेल्थ के बाद एक से ज़्यादा क्या गैप है, मतलब एक साल से ज़्यादा गैप है। और P2 category उन लोग के लिए होती थी जिनके लिए 80% सीट रिजर्व रहती थी, मतलब जो बच्चे जिन्होंने अपनी क्लास ट्वेल्थ इस साल पास करी हो, मतलब 2022 में या फिर 2021 में, जिनका एक से ज़्यादा साल का गैप नहीं है, रिसेंटली बस साल भर के अंदर अंदर उन्होंने अपनी क्लास ट्वेल्थ पास करी है, तो उन बच्चों के लिए 80% सीट रिजर्व होता था। एंड बाकी जितने बच्चों ने एक साल से ज़्यादा लगाया है, जिनका ज़्यादा गैप है, तो उनके लिए सिर्फ 20% ही सीट रिजर्व रहता था। बट अब I think कि ये चीज़ें हट जाएगी। अब cucet में नॉर्मल एग्जाम होगी, मेरिट लिस्ट निकलेगा, जिसने जैसा पास करा आया एडमिशन उनकी होगी। अब इसमें कुछ ऐसी चेंजेस है जो हो सकती है, अगर जो भी चेंजेस होती है वो मैं आपको बताऊंगा, बट प्लीज़ अभी से आप एप्टीट्यूड पे ध्यान दो। मैंने बहुत सारी चीज़ें अपनी मिशन cucet 2022 में बताया है कि कौन सी बुक लेनी है, कैसे तैयारी करनी है, क्या करना है, नहीं करना है, वो जाओ जाके देखो, मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी। एंड नीचे मेरी Instagram की लिंक है, वहां जाकर मुझे डीएम कर सकते हो कोई भी क्वेरी। एंड आगे कुछ भी आएगा भाई तो don't worry, तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ है, बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, सारे टॉपिक तुम्हारे साथ तुम्हारा भाई ब्रेक डाउन करेगा बैठ के, फॉर श्योर गारंटी। तब तक के लिए I love you guys, bye bye, tata.